Social media पे एक वीडियो बहुत तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें ये लड़की इस लड़के को पकड़कर रो रही है और ये कह रही है कि मर जाऊंगी लेकिन छोड़ूंगी नहीं। सोचने वाली बात है और लोग Social media पे ये भी कह रहे हैं कि प्यार हो तो भाई ऐसा। हमने सोचा चलो एक पॉजिटिव स्टोरी किया जाए, प्रेम विवाह कहीं से गलत नहीं है और कभी-कभी फैमिली जबरन भी शादी करती है। नाम क्या है आपका?
उमेश कुमार।
उमेश कुमार। और आपका?
वर्षा कुमारी।
वर्षा कुमारी। हालांकि आप लोग को Social media पे लोग बहुत पसंद कर रहे हैं। जानते हैं वीडियो कितना वायरल हुआ है?
नहीं, हमें क्या पता, हम तो थाने में थे।
थाने में थे?
हाँ।
अच्छा, थाना क्यों जाना पड़ा उमेश, ये बताइए।
उनके घर वालों के द्वारा कंप्लेन था कुछ, इसलिए थाना जाना पड़ा।
अच्छा, क्या कि लड़की को भगा दिया है या किडनैप कर लिया है?
वैसा ही वैसा ही कुछ कंप्लेन होगा इसलिए, क्योंकि हमको पता नहीं है क्या कंप्लेन था। जब थाने वाले आए तो बोले थाने पे चलना है। वो भी बाद में बोले, पहले तो बोले कि चलो छोड़ना है, तो हम लोग थोड़ा बोल दिए कि छोड़ना तो है नहीं तो जाएँगे नहीं, इसलिए तो अंत में बोला कि नहीं थाने पे चलना है, तो फिर हम वो मान गए कि ठीक है चलिए थाने पे चलते हैं।
अच्छा उमेश, एक बात बताइए, जो वीडियो वायरल हुआ है, जिस तरीके का प्यार वीडियो में दिख रहा है, सच में वो प्यार है?
वैसे तो सच में है, सच में।
सच में है? कभी छोड़िएगा नहीं जैसे वीडियो में बोले थे।
कभी भी नहीं।
कभी भी नहीं। वर्षा से बात करेंगे। देखिए, हमको ये लड़की का हिम्मत बहुत अच्छा लगा, ठीक है। हालांकि थोड़ा सा समाज इस चीज़ को अच्छा नहीं कहेगा, लेकिन Social media पे बहुत तारीफ हो रही है। बड़े-बड़े नेशनल चैनल इनको दिखाए हैं और कह रहे हैं प्यार हो तो वर्षा आपके जैसा। तो क्यों भागना पड़ा, क्यों उमेश के पास इस तरीके से आना पड़ा, बताइए।
क्योंकि मेरे घर वाले शादी फाइनल कर दिए थे चार मंथ पहले ही और हमें करनी ही नहीं थी वो शादी इसलिए।
हम्म, हम्म। शादी आपकी होने वाली थी, कब शादी थी?
हम्म। ग्यारह मार्च को।
ग्यारह। मेहंदी हल्दी कुछ नहीं हुआ था अभी?
नहीं, अभी नहीं हुआ था।
तो आप घर वालों को मना करती थी तो क्या बोलते थे फैमिली वाले?
नहीं, वो लोग तो मम्मी तो मानी नहीं और कोई भी नहीं माने मेरे घर वाले और ना ही कभी मानते और अगर ज़्यादा ज़िद करते तो हमें ही मारकर उधर फेंक देते।
मतलब फैमिली ऐसा है?
हाँ, क्योंकि वो लोग बोले ही थे पहले कि ज़्यादा कुछ करेगी तो इधर से ही लापता कर देंगे, इज़्ज़त भी बच जाएगा और कुछ होगा भी नहीं।
आप लोग का इंटर कास्ट मैरिज है, है ना?
हम्म।
पढ़ाई लिखाई की है वर्षा?
हम्म।
तो आप कब से उमेश को जानती थी?
नहीं, पाँच साढ़े पाँच साल से।
साढ़े पाँच साल से।
हम्म।
बहुत मुश्किल होगा नहीं एक दूसरे को छोड़ना?
देखिए सच बता रही हूँ, शायद ही ये कोई समझ पाए, क्योंकि प्रेम विवाह बहुत पुराना है भाई, लोग मतलब अ, सतयुग से चलता आ रहा है, लेकिन पता नहीं कलयुग में लोग इसको क्यों गलत कहते हैं। बहुत गलत भी लोग करते हैं प्यार के आड़ में, लेकिन सच बता रहे हैं वर्षा और उमेश का जो प्यार है Social media पर बहुत पसंद किया जा रहा है। और अ, पुलिस जब आप भाग के आई तो आप उमेश के यहाँ थी?
हुँ।
कितना दिन से?
उसी दिन आए थे। उसी दिन उसी
उसी दिन और एक सेकंड एक सेकंड ये बहुत गलत खबर चलाया जा रहा है कि 8 दिन से थी, नहीं, सुबह 4 ई 3 बजे के लगभग आई थी।
अच्छा अच्छा, मतलब कि परसों।
हाँ, जिस दिन था पुलिस वाले आए थे उसी की रात में मतलब 3 से कुछ पहले होगा थोड़ा बहुत या तो 3 बजे के लगभग सुबह में।
ये गलत खबर चल रहा है कि आठ दिन से वर्षा आपके पास।
हाँ, ये फू पूरा का पूरा फेक खबर है।
अच्छा अच्छा, तो आप यहाँ पे आ गए तो आपके माता पिता को पता चल गया कि आप उमेश के पास हैं,
हाँ, वैसे तो आए तो
जैसे आने के बाद सवेरे कुछ टाइम में पता चल गया होगा उन लोगों को 4 बजे के लगभग।
तो पुलिस आपके पास भेजे,
पुलिस 7 बजे के लगभग आई थी। कुछ कुछ भी नहीं, थोड़ा-सा उनसे मिसअंडरस्टैंडिंग हुई कि वो ये ना बोलकर कि थाने पे जाना है, वो बोल रहे थे चलो छोड़ते हैं, तो हम बोले क्यों आप छोड़ेंगे, हमें छोड़ना है नहीं, इसलिए हम थोड़ा-सा ज़्यादा ज़िक्र कर दिए।
तो पुलिस बदतमीजी वगैरह की? नहीं, रो आप भी रहे थे,
हाँ, अब तो मतलब ज़िद हो ही रहा था क्योंकि उन्हें बो बोलना था कि छोड़ना है, तो हम बोले छोड़ेंगे तो नहीं, तो नहीं।
छोड़ेंगे तो नहीं। अच्छा, वर्षा की शादी कहीं और फिक्स हो गई थी तो कैसा लग रहा था आपको?
साँसें रुक रही थी हर दिन।
मतलब लग रहा था कि अब जी नहीं पाएंगे।
एक-एक दिन कटना बहुत मुश्किल हो रहा था मेरे लिए, हर दिन देख रहे थे, कुछ ना कुछ अलग हो रहा था मेरे साथ।
आपको कैसा फील हो रहा था आपकी शादी कहीं और फिक्स हो गई थी तो? बहुत तकलीफ हो रहा था।
हुँ।
आप लोग की जोड़ी बहुत अच्छी है, अ, बहुत अच्छी है, सच बता रही हूँ। आपकी फैमिली वर्षा देख रहे हैं, क्या कहिएगा? माफी मांगना चाहिएगा?
नहीं।
नहीं, धमकी वगैरह नहीं ना आ रहा है?
नहीं, अब तक तो नहीं आया है, पता नहीं पर आ भी सकता है, कोई गारंटी नहीं है।
फैमिली से डर लग रहा है?
हाँ, डर तो लग रहा है, मामा जी लोग से लग रहा है, पापा से नहीं लग रहा है, मामा मामा जी से लग रहा है थोड़ा।
आपको डर नहीं ना लग रहा?
डर तो लगेगा ही ना, क्योंकि सभी लोग बोलते हैं कि तुम्हें घर से बाहर नहीं जाना है, घर से बाहर नहीं जाना है।
कब तक?
ये तो बोल रहा है कि जब तक ना माने वो लोग 5-6 इयर्स, 5-6 मंथ, सॉरी इयर्स बोल दिए, 5-6 मंथ हाँ।
करते क्या हैं आप?
वैसे हम पढ़ाई कर रहे थे और थोड़ा-सा छोटा-मोटा बिज़नेस था मेरा, उसमें हम प्रत्येक दिन जाते थे मार्केट और वर्षा के घर की तरफ भी जाते थे।
वर्षा को क्या कहिएगा, आपके पास है।
क्या कहूँ? सब कुछ तो यही है, अब कहना क्या है?
बहुत प्यार है, नहीं?
बहुत ज़्यादा, बहुत, बहुत, बहुत ज़्यादा।
देखिए इनका प्यार लोग Social media पे देखे हैं और सच बता रही हूँ इन लोगों की जोड़ी दिखाइए ज़रा थोड़ा-सा, मतलब इनकी जोड़ी बहुत अच्छी लग रही है। पर्सनली मैं कह रही हूँ कि जब मैं इन लोग को Social media पे देखी तो मुझे लगा कि नहीं भैया बात तो करना चाहिए, इसीलिए हम जमुई आए हैं, स्टे भी किए इनके लिए और थोड़ा-सा फैमिली समझ नहीं रहे हैं कि इनके लिए क्योंकि इनको बोलना ज़रूरी है, क्योंकि जिस तरीके से लोग इनको देखे हैं ना, इनको बात करना ज़रूरी है। तो वर्षा के फैमिली को क्या कहिएगा उमेश?
मैं उनसे सॉरी कहना चाहूँगा।
बोलिएगा कि मान जाइए।
मान जाइए और बहुत बहुत मतलब सॉरी जितना बार बोलूँगा कम होगा उनके लिए।
देखिए एक चीज़ हम आप लोगों से वादा लेंगे कि जिस तरीके से आप लोग अ, लड़े हैं फैमिली के खिलाफ, फैमिली के स फैमिली से, क्या आप लोग साथ रहेंगे पूरा जीवन, मरते दम तक?
जब तक कि साँसें ना रुक जाती तब तक ना छोड़ूँगा मैं।
आप आप बताइए।
सेम वही है।
चलिए बहुत-बहुत शुक्रिया और आप लोग क्या कहिएगा कमेंट ज़रूर कीजिएगा क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लगा इन लोगों से बात करके, इतने क्यूट है ना कि सच बता रहे हैं इनकी जोड़ी को किसी को नज़र ना लगे।